ପଢ଼ଉଛି ମୁଁ ଏବେ। ମୁଁ।
Welcome to Vanik. नमस्कार, मैं दिनेश गुप्ता आप सभी का इस Vanik चैनल पे स्वागत करता हूं। और जैसा कि मैंने बताया था कि मैं हमेशा आप लोगों को एक बेहतर कंटेंट और एक बेहतर टॉपिक के साथ हमेशा मिलूंगा, तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो प्रॉफिट एंड लॉस का ही है। बट जो हमारा क्वेश्चन होगा प्रॉफिट एंड लॉस का वो क्या है, question based on dishonest seller, बेईमान दुकानदार पे आज बात होगी कि कौन सा दुकानदार कितना बेईमानी करता है और किस तरीके से करता है। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। और क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ लाइनें आप लोगों के लिए यूं बयां करता हूं कि ना थके हैं कभी पैर, ना कभी हिम्मत हारी है, परिवर्तन संसार का नियम है, बस इसी सोच से इस दुनिया का सफर जारी है। जैसा कि देख रहे हैं, फर्स्ट क्वेश्चन कहता है a shopkeeper sells his goods at CP but uses 900 gram weight, find in profit percent. कह रहा है कि एक दुकानदार जो है वो क्या कहता है कि वो अपना सामान जो है वो सीपी पे बेचेगा, बट लेकिन वो यूज कर रहा है कितना, 900 ग्राम ही यूज करता है, तो उस तरीके से उसका प्रॉफिट परसेंट क्या होगा। इसका मतलब क्या है कि वो 900 ग्राम कितना कब यूज करता है, मतलब एक केजी के बदले वो क्या करता है, 900 ग्राम ही सामान बेचता है, तो उसके अकॉर्डिंग उसका प्रॉफिट क्या होगा। तो देखो इस क्वेश्चन के लिए हम ये करते हैं कि अब यहाँ पे कह रहा है, इसका मतलब आप सिर्फ ये समझ लीजिए कि कोई इंसान 1000 ग्राम जो है वो सामान खरीद के लाया है, 1000 ग्राम सामान खरीद के लाया है, लेकिन वो 1000 ग्राम के बदले वो बेचता कितना है, देता कितना है, 900 ग्राम ही। इसका मतलब है कि वो 900 ग्राम में ही क्या करता है, 1000 ग्राम का 1 केजी का पैसा ले लेता है। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर वो 900 ग्राम ही अभी तक बेचा है तो उसके पास 100 ग्राम जो है वो एक्स्ट्रा रह गया होगा। मतलब अगर कोई इंसान एक केजी खरीद के लाया और एक केजी के बदले वो 900 ग्राम ही बेच दे तो उसे 100 ग्राम का फायदा होगा। अब हम ये कह रहे हैं कि ये 100 ग्राम का जो फायदा होगा वो किस पे होगा, तो उसने तो 900 ग्राम पे वो अपना कॉस्ट रिकवर कर चुका है, जितना वो एक केजी में खरीद के लाया था उतना पैसा वो 900 ग्राम का ले चुका है। मतलब हमारा जो 100 ग्राम का प्रॉफिट होगा वो किस पे होगा, 900 ग्राम पे ही होगा। तो प्रॉफिट परसेंट में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या कर लेंगे, इंटू हंड्रेड कर लेंगे। तो यहाँ से अगर हम देख रहे हैं कि इसे कैंसिल कर लें तो ये हंड्रेड बाय नाइन आ जाएगा, जो कि क्या हो जाएगा, eleven one by nine percent profit. और यही इस सवाल का उत्तर होगा। फिर से देखो क्वेश्चन को, इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि आखिर ऐसे कौन इस टाइप के क्वेश्चंस को बनाएंगे कैसे।
हम ये कह रहे हैं कि एक केजी कोई भी इंसान खरीद के लाया है, लेकिन 900 ग्राम देने पे ही उसे एक केजी का पैसा मिल चुका है। जितना पैसा उसने इन्वेस्ट किया था उतना पैसा उसे 900 ग्राम पे ही मिल चुका है। अगला ये 100 ग्राम जो बेचेगा वो किस रेट से बेचेगा, जिस रेट से ये 900 ग्राम को बेचा है। तो अब ये 100 ग्राम पे प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, चाहे उसे इस 100 ग्राम को जिस रेट में बेचे, तो ये 100 ग्राम पे प्रॉफिट है। लेकिन प्रॉफिट जो है वो किसके अकॉर्डिंग होगा, तो हमारा पैसा इन्वेस्ट कहाँ हुआ है, हमारा पैसा जो इन्वेस्ट हुआ था वो 1000 ग्राम में हुआ था, लेकिन 900 ग्राम पे ही पैसा जो इन्वेस्टमेंट था वो रिकवर हो चुका है। मतलब इसी का जो हमारा प्राइस होगा वो क्या होगा, रुपीज में कन्वर्ट हो चुका है। तो ये 100 ग्राम का जो फायदा होगा वो 900 ग्राम पे ही होगा। ये सारी चीजें समझनी है। हम क्वेश्चन में ऐसा नहीं करेंगे कि ग्राम को रुपीज से भी कन्वर्ट करेंगे उसके बाद हम क्वेश्चन का आंसर फाइंड करेंगे, नहीं, ग्राम से ग्राम में ही कन्वर्ट कर लेंगे, सीपी और एसपी जो भी होगा, और उसके अकॉर्डिंग डायरेक्ट आंसर फाइंड कर लेंगे। तो देखते हैं आज का दूसरा सवाल हमारा क्या कहता है। जैसा कि देख रहे हैं दूसरा सवाल आज का हमारा कहता है, a shopkeeper sells his goods at CP but cheats to the extent of 10% while buying as well as selling by using false weight. Find profit in percent. अब कह रहा है कि एक दुकानदार जो है वो क्या कह रहा है कि ये क्या करता है, वो कहता है कि हम अपना सामान जो है वो सीपी पे ही बेचेंगे, कॉस्ट प्राइस पे ही बेचेंगे, लेकिन इसका बेईमानी का हद तो देखो, ये खरीदने वक्त भी 10% बेईमानी करता है और बेचने वक्त भी क्या करता है, ये 10% बेईमानी करता है, दोनों टाइम पे करता है। तो इसका मतलब अब इसका प्रॉफिट क्या होगा, इसका प्रॉफिट ये नहीं करेंगे, एक फार्मूला भी जैसा दिया हुआ है कि ए प्लस बी के अकॉर्डिंग लगा देंगे, नहीं, उससे गलत हो जाएगा। इससे हम करेंगे क्या, आप ये समझ लो, हम ये कर लेते हैं, मान लेते हैं कि कोई भी इंसान को 1000 ग्राम सामान खरीदना था, लेकिन अब ये क्या कह रहा है, जब ये 1000 ग्राम सामान खरीदने गया तो ये खरीदने वक्त भी जब ये खरीद रहा था, ठीक है, तो ये क्या किया, 10% बेईमानी कर लिया। इसका मतलब है कि 1000 ग्राम के बदले ये कितना ले आया होगा, अगर हम 1000 ग्राम का 10% देखेंगे तो 100 ग्राम होगा। इसका मतलब लाने गया 1000 ग्राम, लेकिन ये चीट करके कितना ले लिया, 1100 ग्राम ले लिया। अब ये कहता है कि बेचने वक्त भी 10% का बेईमानी करता है। इसका मतलब है कि जब ये बेच रहा होगा तो ये बोलता है कि हम जो 1000 ग्राम सामान दे रहे हैं उसके बदले क्या करता है, ये 10% बेईमानी कर लेता है। इसका मतलब 10% सामान कम देगा, तो सामान कितना देगा, 900 ग्राम ही देगा। अब आप एक चीजें देखो, उसने जब वो खरीदने गया 1000 ग्राम तो वो ले आया 1100 ग्राम, लेकिन जब वो 1000 ग्राम बेच रहा है तो दे कितना रहा है, 900 ग्राम। मतलब 1000 ग्राम पे पैसा इन्वेस्ट किया, मिला 1100 ग्राम और बेचा अभी तक 900 ग्राम ही, तो 200 ग्राम का उसका क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। 200 ग्राम का प्रॉफिट होगा। अब ये जो 200 ग्राम का प्रॉफिट है वो कितना होगा, कहाँ होगा, तो आप ये देख रहे हैं कि इस 900 ग्राम में ही तो वो पैसा वसूल कर चुका है अपना इन्वेस्टमेंट। तो हमारा जो 200 ग्राम प्रॉफिट होगा वो किस पे होगा, 900 पे ही। तो इसे इंटू कर लेते हैं 100 परसेंटेज में चेंज करने के लिए, क्या हो जाएगा ये डबल जीरो कैंसिल, और ये 200 बाई नाइन और 200 बाई नाइन अगर कर ले तो ये क्या आ जाएगा, बाईस गुना नौ एक सौ अंठानवे। मतलब हम कह सकते हैं कि हो जाएगा twenty two two by nine percent, twenty two by nine percent profit. और यही क्या होगा, आंसर होगा। देखो एक चीज़ और समझना है ऐसे क्वेश्चन में कि हमारा जो प्रॉफिट होता है ना, वो प्रॉफिट क्या होता है इस टाइप के क्वेश्चन में, लास्ट जो सेलिंग जो हम सामान दे रहे होते हैं, ठीक है, उसी पे प्रॉफिट होता है। कॉस्ट पे आप कभी इस पे प्रॉफिट मत निकाल लेना, कभी 1000 ग्राम पे या 1100 ग्राम पे। हमेशा पिछले क्वेश्चन में भी देख रहे होगे कि जो मैंने प्रॉफिट फाइंड किया था वो क्या था, 900 ग्राम पे ही था, क्योंकि 900 ग्राम हम क्या कर रहे थे, सामान सामने वाले को दे रहे थे, तो इसके अकॉर्डिंग कर लेंगे, ठीक है। फिर हम देखते हैं तीसरा क्वेश्चन कि हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या है। ये सभी बेईमानी करने के तरीके हैं, सभी लोग करते हैं, ठीक है। जैसा कि देख रहे हैं कि आज का हमारा थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन क्या कहता है, a shopkeeper sells watermelon at profit of ten percent. एक दुकानदार जो है वो तरबूज बेच रहा है और तरबूज बेचने के वक्त वो कहता है कि हम 10% प्रॉफिट पे सामान बेच रहे हैं, but cheats to the extent of ten percent while measuring. लेकिन ये क्या करता है, 10% जो है वो सामान कम देता है। यही होता है जब आप बाहर भी दुकान में जाते हो तो बहुत सारे लोग कहते हैं अरे भाई बस 5% ही तो तुमसे ले रहे। वैसे तो छोड़ो, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, लिस्ट ही खोल के दिखा देते हैं, बस देखो जितना मैं खरीद के लाए थे उतना मैं तुमको दे रहे हैं। तो ऐसा नहीं होता, उसका प्रॉफिट उसमें हाइड रहता है। कहीं भी कोई भी इंसान बिजनेस कर रहा है तो वो कभी भी लॉस में नहीं करता। शायद ही किसी बिजनेस में कई बार लॉस होता है, बट हमेशा जितने भी लोग करते हैं हमेशा प्रॉफिट पे ही करते हैं, लेकिन वो आपको एक्चुअल प्रॉफिट बताते नहीं है। ये सारे वो तरीके हैं जिसके कारण आप समझ सकते हो कि सामने वाले इंसान का प्रॉफिट हुआ है। मैं हमेशा समझाऊंगा क्योंकि पूरा मैथ ही बाहर की दुनिया में दिखाया गया और बाहर की दुनिया को समझना, समझने से पहले आपको यहाँ मैथ अगर अच्छे से समझ में आ जाता है तो आप बाहर की दुनिया को भी बहुत अच्छे से समझ सकते हो और कहीं भी आपके साथ धोखा नहीं होगा। जैसा कि हमारा आज का टॉपिक भी प्रॉफिट एंड लॉस है और क्वेश्चन का टॉपिक भी बेईमान दुकानदार ही है, ऐसे दुकानदार से बच के रहना है। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए आज का क्वेश्चन, हमारा जो तीसरा क्वेश्चन है वो क्या कह रहा था कि कहता है कि हम 10% प्रॉफिट पे बेचेंगे, लेकिन सामान क्या कर रहा है, 10% कम दे रहा है। तो इसका मतलब हम ये कर लें कि मान लो इंसान जो है वो 1000 ग्राम मतलब 1 केजी तरबूज खरीद के लाया होगा, लेकिन ये कहता है कि जब हम बेचेंगे, जब हम बेचेंगे तो क्या करेंगे, 10% का प्रॉफिट लेंगे। 10% का प्रॉफिट लेने का मतलब क्या है, आप ऐसा समझ सकते हो कि 1000 ग्राम सामान देगा लेकिन 1100 ग्राम का पैसा लेगा उससे। पैसा कितना का लेगा, 1100 ग्राम का लेगा। 1000 ग्राम का सामान के बदले हम क्या करें, किसी से अगर 1100 ग्राम का पैसा ले लें, इसका मतलब भी क्या होता है कि 10% प्रॉफिट ही होता है। लेकिन सोचो कि मैंने पैसा तो 1100 ग्राम का ले लिया, लेकिन आप एक चीजें देखो, आखिर सामान कितना मिला, तो सामान जो है वो 1000 ग्राम भी नहीं मिलता है। कहता है कि 1000 ग्राम के बदले हम 1100 ग्राम का पैसा लेंगे, लेकिन सामान देने वक्त भी 10% चीट कर लेता है। इसका मतलब है कि सामान इसे कितना देता होगा, 900 ग्राम ही। तो आप एक चीजें देख लो कि सामान दिया 900 ग्राम, लेकिन लिया कितना का पैसा, 1100 ग्राम का। तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, 200 ग्राम का प्रॉफिट हो जाएगा। और प्रॉफिट किस पे होगा, आखिर इंसान को सामान मिला कितना, 900, तो प्रॉफिट इसी पे होगा। डिवाइडेड बाय 900 इंटू क्या कर लेंगे, 100। तो यहाँ भी अगर हम इसे कैंसिल कर ले तो ये डायरेक्ट आ गया है 200 बाय 9%, और यही हमारा क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर होगा। मैं बार-बार हमेशा क्वेश्चन में बताऊंगा कि हमारा जो लास्ट प्रॉफिट हुआ है वो प्रॉफिट किसके अकॉर्डिंग हुआ है, जो सामान कस्टमर को मिला है। कस्टमर को मिला कितना, 900 ग्राम, लेकिन 200 ग्राम की बचत थी इसमें। इसी तरीके से क्वेश्चन को समझ के बनाएंगे। फिर हम देखते हैं आज का फोर्थ क्वेश्चन क्या कहता है हमारा। क्वेश्चन नंबर 4 कहता है a shopkeeper marks his good at 20% more and offers discount of 10% and weight 100 gram less, find his overall profit in. देखो बेईमानी करने के कितने सारे तरीके हैं। अब इसी को देख लो, इसका क्या है, क्या कहता है कि एक दुकानदार जो है वो सबसे पहले क्या किया, अपने सामान पे 20% का, a shopkeeper marks his good at 20% more, पहले अपने सामान पे 20% क्या किया, मार्क ज्यादा कर दिया। मतलब 100 रुपए का सामान था उस पे 120 लिख दिया उसने। जैसा कि हमेशा हमें लोग दिखाते हैं अपना डायरी और बही खाता खोल के कि देखो ये सामान इतने का था, वो सब लिखा हुआ रहता है, सामान उतने का नहीं होता। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि 20% मार्क ज्यादा कर दिया और उसके बाद 10% का डिस्काउंट दे दिया। 10% का डिस्काउंट भी दिया, लेकिन ये क्या करता है कि 100 ग्राम कम भी तौल के देता है। बेईमानी करने के तीन तरीके हैं इसके पास। अब देखो इसको अप्लाई करते हैं।
होगा क्या, जैसे हम ये कर लेते हैं कि मान लेते हैं इंसान जो है वो 1000 ग्राम सामान खरीद के लाया, 1000 ग्राम सामान खरीद के लाया, लेकिन इसने किया क्या कि 20% जो है वो ज़्यादा मार्क कर दिया। इसका मतलब सामान का रेट 1200 ग्राम के बराबर कर दिया कि 1000 ग्राम का सामान का रेट जो है जितना 1200 ग्राम का सामान का रेट होता वो उतना मार्क कर दिया। अब यहाँ से क्या करता है, ये जो है वो 10% का डिस्काउंट देता है। 10% का डिस्काउंट देने का मतलब है कि इस पे अगर 10% का डिस्काउंट दे तो 120 ग्राम का पैसा डिस्काउंट हो जाएगा, मतलब मिलेगा कितना, 1080 ग्राम, 1080 ग्राम। इसका मतलब है कि 1000 ग्राम का सामान का रेट कर दिया 1200 ग्राम, लेकिन उस पे भी 10% डिस्काउंट देके इसका मतलब है कि इंसान से पैसा कितना लेगा, 1080 ग्राम का। लेकिन 1 केजी के बदले आखिर ये करेगा क्या, ये जो है वो 100 ग्राम कम तौल के देगा। 100 ग्राम कम तौल के देने का मतलब है कि आखिर कस्टमर को मिलेगा कितना, 900 ग्राम का, और कस्टमर ने पे कितना किया, 1080 ग्राम का। इसका मतलब दुकानदार को जो है वो प्रॉफिट हो जाएगा, कितना का हो जाएगा, 180 का प्रॉफिट हो जाएगा। अब प्रॉफिट किस पे होगा, जो कस्टमर को मिला है। कस्टमर को मिला कितना, 900। तो हम क्या कर लेंगे, डिवाइडेड बाय 900 इंटू 100। तो इसे अगर कैलकुलेट कर ले तो 9 से 180 20 टाइम में कैंसिल हो जाएगा। That means इस केसेस में जो हमारा प्रॉफिट है वो कितना आ गया, 20% का प्रॉफिट है। ठीक है, तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को हमेशा सॉल्व करेंगे। फिर हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5 कि हमारा क्वेश्चन नंबर 5 क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 क्या कहता है, a shopkeeper marks his good at 20% more and offers discount of 10%। और उसके बाद क्या करता है, ये 10% का डिस्काउंट भी ऑफर करता है। He cheats to extent of 10% while buying as well as selling. 10% ये खरीदने वक्त भी और बेचने के वक्त भी बेईमानी करता है। तो देखो इस तरीके का सवाल को कैसे बनाएंगे। लास्ट में हमसे पूछ रहा है कि इसका ओवरऑल प्रॉफिट क्या होगा। तो हम करेंगे क्या, अब हम ये देख रहे हैं कि अगर इंसान के पास 1000, अगर कोई भी इंसान 1000 ग्राम सामान खरीदने जाए तो इसमें कह रहा है ये खरीदने वक्त भी 10% का बेईमानी करता है और बेचने वक्त भी 10% का बेईमानी करता है। तो हम ये कह रहे हैं कि अगर खरीदने वक्त अगर ये बेईमानी करता है 10% का, इसका मतलब ये 10% ज़्यादा सामान ले आता है। 1000 ग्राम के बदले ये जो सामान ले आएगा वो कितना ले आएगा, 1100 ग्राम का सामान ले आएगा, 1100 ग्राम सामान ले आएगा। अब कह रहा है कि ये इंसान करता क्या है, 20% ज्यादा मार्क कर देता है। तो अब एक बात बताओ, अब इसके पास सामान है कितना, 1100 ग्राम है। तो हम करेंगे क्या कि 1100 ग्राम सामान पे अगर हम 20% ज्यादा मार्क कर दे तो क्या हो जाएगा, 1100 का 20% अगर हम निकालें तो 110 गुना 220, मतलब बन कितना जाएगा हमारा, 1320 ग्राम।
मतलब हमारा जो सामान 1100 ग्राम था उस पर 20 परसेंट ज़्यादा मार्क कर दिए तो वो 1320 ग्राम का सामान बन गया। लेकिन जब वो 1320 ग्राम का सामान बेचेगा तो वो कहता है कि इस पे 10 परसेंट का क्या करते हैं, डिस्काउंट दे देते हैं। अगर हम यहाँ से 10 परसेंट का डिस्काउंट कर दें तो होगा क्या, 132 जो है वो माइनस हो जाएगा। तो माइनस कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, 8, और ये हो जाएगा 9 में से 3 माइनस होगा, 10 माइनस टू एट, इलेवन माइनस थ्री एट, और ये टू माइनस एक सौ बत्तीस ही ना घटाना है, ग्यारह सौ अट्ठासी, कितना आ जाएगा, ग्यारह सौ अट्ठासी ग्राम हो गया। लेकिन अब कहता है कि जब ये बेचता है तो बेचने वक्त भी क्या करता है, दस परसेंट का बेईमानी करता है। इसका मतलब है जब ये बेचेगा एक हज़ार ग्राम तो इसमें दस परसेंट का बेईमानी करेगा, तो आप कह सकते हैं कि सामने वाले को सामान कितना मिलेगा, तो सामान मिलेगा नौ सौ ग्राम ही। इसका मतलब है कि अब आप शुरू से इस क्वेश्चन को समझिए कि 1000 ग्राम पे 10 परसेंट वो ज़्यादा सामान लेके आया, 1100 ग्राम का सामान लेके आया, 20 परसेंट ज़्यादा मार्क कर दिया तो 1320 ग्राम का सामान बन गया। लेकिन जब बेच रहा है तो 10 परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है, मतलब वो कस्टमर से 1188 ग्राम का पैसा लेगा, लेकिन जब बेचेगा तो वो दस दस परसेंट क्या करेगा, बेईमानी करेगा, 100 ग्राम का और बेईमानी करेगा, वो 900 ग्राम ही सामने वाले को देगा। तो इस केसेस में हुआ क्या है, आप देख रहे हैं कि इस केसेस में जो है वो हमारे पास 288 ग्राम का प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन प्रॉफिट कहाँ से होगा, तो प्रॉफिट जो है वो 900 ग्राम से होगा, क्योंकि कस्टमर को मिल कितना रहा है, 900 ग्राम ही, और इंटू क्या कर लेंगे 100। तो इसे अगर कैलकुलेट कर लेते तो 9 से अगर डिवाइड कर ले तो क्या हो जाएगा, 9 से ये 3 टाइम में फिर 2 टाइम में। इसका मतलब है कि उसे ओवरऑल जो है वो 32 परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। इतना सारा कहानी करने के बाद एक सामान बेचने के लिए इतने सारे लॉजिक लगाने पड़ते हैं एक एक्चुअल प्रॉफिट के लिए, और यही सारा चीज़ बाहर के दुनिया में भी होता है, बट ये सारा प्रोसेस हमें समझ में नहीं आता। वो हमें डायरेक्ट एक रेट दिखाता है और उसके बाद एक सेलिंग प्राइस दिखाता है और एक कॉस्ट प्राइस, लेकिन बीच की ये सारी चीज़ें हटा देती है। ठीक है, कोई नहीं, और भी मैथ्स के साथ समझते रहेंगे आगे भी कि आखिर दुनिया में ऐसा क्या-क्या चलता है। बहुत सारे टॉपिक्स मिलेंगे आपको मैथ्स में, जैसे आपको मिक्सचर एंड एलिगेशन में मिलेगा ये है, फिर आपको टाइम एंड वर्क में मिलेगा कि बहुत सारे जो काम होते हैं वो किसके बेसिस पे होते हैं या उसमें जो पैसे डिस्ट्रीब्यूट होते हैं जिसको वर्क एंड वेजेस कहते हैं। फिर आपको मिलेगा टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस। पूरा अर्थमेटिक या पूरा मैथ ही बोले तो एक जनरल स्टोरी है, जो बाहर का स्टोरी है उसे उठा के सिलेबस में ला के रख दिया गया। ठीक है, तो अगर हम इस बेसिस से समझेंगे तो मैथ्स को काफ़ी बेहतर हद तक समझ सकते हैं और हमें कहीं भी डिफिकल्टी का एहसास भी नहीं होगा कि मैथ इतना डिफिकल्ट भी था जितना कि हम समझते थे। ठीक है, तो फिर देखते हैं आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है, a dishonest seller sells good at six one by four percent loss on cost price but uses fourteen gram instead of sixteen gram. कह रहा है एक दुकानदार जो है वो क्या करता है, six one by four percent का लॉस करता है। ये कॉस्ट प्राइस नहीं होगा, ये loss price in on six one by four percent. A dishonest seller sells good at six one by four percent loss on cost price. ये लॉस नहीं होगा, ये क्या होगा, कॉस्ट प्राइस। मतलब क्या कहता है कि हम कॉस्ट प्राइस पे six one by four percent का लॉस लेंगे but uses fourteen gram instead of sixteen gram, लेकिन ये सोलह ग्राम के बदले चौदह ग्राम ही तौल के देगा। तो what is his profit और लॉस इन परसेंट, हमारा जो भी प्रॉफिट या लॉस परसेंट है वो क्या होगा, इसे देखते हैं। तो हम ये देख रहे हैं कि ये कहता है कि हम अपना सामान को six one by four percent loss पे बेचेंगे। तो six one by four percent loss का मतलब क्या होता है, अगर हम इसे फ्रैक्शन वैल्यू फाइंड करें तो सिक्स वन बाई फोर का मतलब होगा twenty five by four. Twenty five का मतलब होता है वन बाई फोर और नीचे एक फोर और लगा हुआ है, इसका फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगा वन बाई सिक्सटीन। मतलब क्या है कि सोलह रुपए का सामान में हम एक रुपए का नुकसान लेंगे, यही है six one by four percent loss का मतलब क्या है कि अगर हम सोलह रुपए का सामान बेचते हैं तो उसमें मेरा एक रुपए का लॉस होगा, मतलब हमें मिलेगा कितना, पंद्रह रुपए ही मिलेगा। तो इस तरीके से हम ये देखते हैं कि हमारे पास जो है वो सामान कितना है, यहाँ से सोलह ग्राम, लेकिन सोलह में जो लॉस हो रहा है वो कितना का हो रहा है, एक का हो रहा है। सोलह में अगर हम लॉस एक ग्राम का लॉस कर ले तो इसका मतलब है हमें सामान का पैसा कितना का मिलेगा, पंद्रह ग्राम का पैसा मिलेगा। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या कहता है कि वो जो है वो फोर्टीन ग्राम ही यूज करता है, किसके जगह पे, सोलह ग्राम के जगह पे। मतलब कहता है कि सोलह ग्राम के बदले हम पैसा तो लेंगे पंद्रह ग्राम का, लेकिन ये सोलह ग्राम के बदले आखिर जो बेच रहा है वो कितना है, फोर्टीन ग्राम, चौदह ग्राम ही है। सोलह ग्राम के बदले कस्टमर से पैसा लिया है पंद्रह ग्राम का, लेकिन कस्टमर को दिया कितना, फोर्टीन ग्राम, चौदह ग्राम ही। इसका मतलब एक ग्राम का इसका क्या है, प्रॉफिट है। और एक का जो प्रॉफिट है वो किस पे होगा, तो कस्टमर को मिला कितना, फोर्टीन, तो इसी फोर्टीन पे प्रॉफिट होगा। इनटू क्या कर लेंगे, हंड्रेड। तो इसे अगर हम सॉल्व कर ले तो ये आ जाएगा फिफ्टी बाई सेवन, और फिफ्टी बाई सेवन का मतलब क्या हो जाएगा, seven one by seven percent profit. तो देखिए ये क्वेश्चन ही दिखा रहा है कि कहता है कि हम अपना सामान जो है वो लॉस पे बेचते हैं, लेकिन लास्ट में हुआ क्या है, इसे प्रॉफिट हुआ है। तो यही सारी चीजें बाहर भी होती है थोड़ा अच्छे से। क्वेश्चन नंबर सेवन आज का कहता है a dishonest seller sells the goods at ten percent profit on cost price but uses false meter, so his overall profit is thirty percent, find the centimeter that he measured in one meter. यहाँ पे कहता है कि एक दुकानदार कहता है कि हम अपना प्रॉफिट जो है वो दस परसेंट ही लेंगे, लेकिन वो गलत मापता है जिसके कारण उसे प्रॉफिट जो है वो तीस परसेंट का होता है। तो हमसे पूछ रहा है कि आखिर वो एक मीटर के बदले कितना माप के देता है, देता कितना है ये पूछ रहा है। इस बार प्रॉफिट और लॉस नहीं होगा, इसमें तो बता ही रहा है कि दस परसेंट प्रॉफिट बोल रहा था लेकिन हुआ तीस, लेकिन आखिर उसने एक मीटर के बदले दिया कितना ये हमसे पूछ रहा है। तो करेंगे क्या इसके लिए, आप एक चीजें देखें कि ये दस परसेंट प्रॉफिट की बात करता है, लेकिन होता क्या है, इसे थर्टी परसेंट का प्रॉफिट होता है। मतलब, मतलब होगा क्या कि हम ये कर लेते हैं, मान लेते हैं कि इंसान जो है वो एक हजार मीटर कपड़ा लेकर आया, एक हजार मीटर नहीं एक हजार सेंटीमीटर, जो कि क्या होगा एक ह-, एक मीटर बन जाएगा। एक हजार सेंटीमीटर का कपड़ा लाया, लेकिन वो कहता क्या है कि हम दस परसेंट प्रॉफिट पे बेचेंगे। दस परसेंट प्रॉफिट का मतलब है कि वो पैसा कितना का लेगा, ग्यारह सौ सेंटीमीटर का पैसा लेगा। लेकिन इसी दस परसेंट प्रॉफिट में वो कहता है कि हम दस परसेंट का ही प्रॉफिट लिए हैं, लेकिन उसी दस परसेंट के प्रॉफिट में उसे जो प्रॉफिट होता है वो दस परसेंट नहीं होता है, कितना होता है, थर्टी परसेंट होता है। तो आप कह सकते हैं कि ये जो वैल्यू है वो दस परसेंट ज़्यादा होने का मतलब एक सौ दस परसेंट नहीं, इसका एक्चुअल प्रॉफिट जो है वो दिया हुआ है कि एक्चुअल प्रॉफिट इसका कितना है, थर्टी परसेंट। इसका मतलब ये हमारा एक सौ दस परसेंट नहीं होगा, यही क्या हो जाएगा, एक सौ तीस परसेंट हो जाएगा। एक सौ तीस परसेंट का पैसा ही ग्यारह सौ सेंटीमीटर है। तो आप कह सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट अगर हम यहाँ से फाइंड करते तो क्या हो जाता, eleven hundred by one thirty into क्या कर लेंगे, हंड्रेड। अगर चीज़ें कैंसिल हो रही हैं तो बस कैंसिल क्या होगा, वन ज़ीरो, तो ये क्या आ जाएगा, इलेवन थाउजेंड बाय थर्टीन सेंटीमीटर, और ये 1000 से कम है। अगर ये 13,000 होता तब ये 1000 सेंटीमीटर होता। इसका मतलब है कि 1000 सेंटीमीटर के बदले 1100 सेंटीमीटर का पैसा ले रहा था, 10% प्रॉफिट, लेकिन इसमें 10% प्रॉफिट नहीं है, इसी में 30% प्रॉफिट है। तो 130% is equal to 1100, that means 100% find किए तो वो क्या आ गया 11,000 बाय 13 सेंटीमीटर, और यही सामान जो है वो ग्राहक को, कस्टमर को मिल रहा है। तो यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा, और आंसर में एक जीरो जो है वो मिसिंग है। ठीक है, तो फिर हम देखते हैं next question, question number 8। Question number 8 भी ऐसा ही कुछ है। A dishonest seller sells the good at 15% loss on cost price but uses false weight, so his overall profit is 25%. Find the gram in 1 kg that he used. यहाँ भी वही चीजें जो कि उस क्वेश्चन पे था। यहाँ भी क्या कहता है क्वेश्चन में कि ये इंसान क्या कहता है कि हम जो है वो अपना सामान 15% लॉस में बेचेंगे। 15% क्या करेंगे, लॉस में बेचेंगे, लेकिन ये अपना गलत वजन से, फॉल्स वेट के कारण इसे जो है वो 25% का प्रॉफिट हो गया है। इसका मतलब हम इसे सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, मान लेते हैं कि ये भी जो है वो 1000 ग्राम जो है वो क्या किया होगा, सामान खरीदा होगा, लेकिन ये क्या कहता है कि हम 15% लॉस पे बेच देंगे। 15% लॉस पे बेचने का मतलब है कि 150 ग्राम का पैसा नहीं लेगा, तो ये आखिर कितना ग्राम का पैसा लेगा, 850 ग्राम का ही पैसा लेगा। लेकिन अब यहाँ पे कहता है कि अगर इसे 15% लॉस हुआ लेकिन ये गलत वेट के कारण इसे 25% प्रॉफिट हुआ, मतलब ये 15% लॉस नहीं है, ये 25% प्रॉफिट है, तो हम कह सकते हैं कि 125% ही क्या होगा, 850 ग्राम होगा। तो अगर हम यहाँ से 100% फाइंड कर लें तो क्या आ जाएगा, 850 बाय 125 इंटू 100। तो अगर इसे कैंसिल कर ले तो ये क्या होगा, 4 टाइम में, और ये 5 टाइम में, 5 से ये कितने टाइम में कैंसिल होगा, 17 1 0, तो 17 इंटू 4 680। इसका मतलब है कि ये इंसान 1000 ग्राम के बदले 680 ग्राम ही सामान तौल के देगा, और 680 ही क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को बनाएंगे। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, जो कि DISHONEST SELLER के बेस पे है। फिर हम मिलेंगे दूसरे टॉपिक के साथ, दूसरे कोई क्वेश्चन, दूसरे किसी टॉपिक के साथ, दूसरे कंटेंट के साथ। आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन ये क्या कहता है, a dishonest seller sells his goods at cost price. ये भी वैसा ही क्वेश्चन है। ये कहता है कि हम अपना सामान जो है वो कॉस्ट प्राइस पे ही बेच देंगे, लेकिन फॉल्स वेट के कारण इसे जो है वो प्रॉफिट हुआ है और उसे जो प्रॉफिट हुआ है वो कितने का है, इलेवन वन बाय नाइन परसेंट का प्रॉफिट है। तो हमसे पूछ रहा है कि ये एक किलो के बदले कितना वेट ये तौल के देता है। तो हम एक चीज़ें देख रहे हैं कि ये कहता है कि एक हज़ार ग्राम का सामान हम खरीद के लाए हैं और जितना में लाए हैं उतना में ही हम क्या करेंगे, बेच देंगे, उतना ही में ही बेच देंगे। लेकिन इसे इलेवन वन बाई नाइन परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। तो इलेवन वन बाई नाइन परसेंट का अगर हम फ्रैक्शन वैल्यू देख लें तो फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगा, वन बाई नाइन। और फ्रैक्शन में क्या होता है, यही कॉस्ट प्राइस होता है, ऊपर जो फ्रैक्शन वैल्यू होता है, जो न्यूमरेटर होता है, वही प्रॉफिट और लॉस होता है। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि हमारा जो नाइन है वही क्या है, कॉस्ट है, लेकिन इसमें जो है वो प्रॉफिट है, तो नौ में प्रॉफिट एक जुड़ जाएगा। इसका मतलब है कि हम यहाँ पे ये देख रहे हैं कि वन बाय नाइन का प्रॉफिट हुआ है, तो एक हज़ार ग्राम सामान खरीद के लाया, एक हज़ार ग्राम ही बेच दिया, इसका मतलब इसी में इसका प्रॉफिट है। ये जो है वो हंड्रेड परसेंट नहीं है, हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा का वैल्यू ले चुका है। तो इसे हम क्या करेंगे, जैसे टेन परसेंट रहता है तो वन टेन कर देते हैं, लेकिन इस बार परसेंटेज जो है वो हमारा फ्रैक्शन में है, तो फ्रैक्शन में है तो हम क्या करेंगे, हम देख रहे हैं कि कॉस्ट प्राइस और प्रॉफिट अगर हम दोनों को मिला दे तो दोनों को मिलाने के बाद नाइन और वन कितना हो रहा है, टेन। तो हम कह सकते हैं कि टेन का वैल्यू ही क्या है, वन थाउजेंड ग्राम है। तो हम ये देख रहे हैं कि हमारा कॉस्ट कितना में लगा है, कॉस्ट नाइन में ही लगा है, तो हम कह सकते हैं कि नाइन का वैल्यू जो होगा वो कितना होगा, नौ सौ ग्राम होगा। मतलब ये इंसान जो है वो एक हज़ार ग्राम के बदले नौ सौ ग्राम ही सामान को देगा, जिसके कारण उसे सौ ग्राम का प्रॉफिट हो जाएगा और वही कन्वर्ट हो जाएगा इलेवन वन बाय नाइन परसेंट में। तो हम यहाँ से कैसे यूज किए, कॉस्ट प्राइस को प्रॉफिट के साथ मिला दिए, जो कि टेन का वैल्यू हो गया वन थाउजेंड, तो नाइन हमारा कॉस्ट दिख रहा है, तो नाइन का वैल्यू क्या है, नौ सौ ग्राम, मतलब वो जो है वो सामने वाले को नौ सौ ग्राम ही सामान देता है। ठीक है, तो इसी तरीके से ऐसे क्वेश्चन को बनाएंगे और नौ सौ ग्राम ही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ठीक है, फिर हम बहुत जल्द मिलते हैं आप लोगों के साथ किसी दूसरे कंटेंट के साथ, दूसरे टॉपिक के साथ, दूसरे वीडियो में। आज के लिए इतना ही। सो गाइस, आज का इस वीडियो को सभी लोग अच्छे से वॉच करें और इस सारे टॉपिक, जितने भी टॉपिक्स मैं पढ़ा रहा हूँ, इन सभी को आप लोग अच्छे से नोट करें और कंटेंट को प्रैक्टिस करें, रिवाइज करें, ताकि आपका मैथ्स काफ़ी अच्छा हो और काफ़ी स्मूथ वे में आपसे क्वेश्चन भी बने। थैंक यू गाइस, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।